सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
वेलकम फ्रेंड्स, सुस्वागतम दोस्तों। आज के इस वीडियो में हम पेट में होने वाली एक बीमारी के बारे में जानेंगे जो बहुत ही ज़्यादा देखी गई है, लेकिन बड़ी घातक समस्या करने वाली बीमारी है। बीमारी का नाम है H pylori infection, जिसका पूरा नाम है Helicobacter pylori infection. नाम से यह बीमारी बहुत ही जटिल लग रही है, लेकिन आप चिंता नहीं करें। इस वीडियो में बिल्कुल ही आसान तरीके से इस बीमारी के बारे में हम जानेंगे कि यह बीमारी क्या है, इसके होने पर क्या लक्षण दिखाई देते हैं, बीमारी होने के क्या कारण हैं तथा इस बीमारी में क्या इलाज डॉक्टर द्वारा दिया जाता है, कितने दिनों तक दिया जाता है। तो बिना ज़्यादा इंतजार किए बढ़ते हैं वीडियो में आगे और जानते हैं पूरी जानकारी इस बीमारी के बारे में। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। H pylori infection H pylori नाम के बैक्टीरिया द्वारा होने वाला एक इन्फेक्शन है। यह पेट में होने वाला एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन है जो peptic ulcer, पेट में सूजन तथा पेट में होने वाले कैंसर का मुख्य कारण होता है। सर्वे के अनुसार पूरी दुनिया में 50% व्यक्तियों में H pylori का इन्फेक्शन देखा गया है। कई व्यक्तियों में तो यह समस्या बचपन से ही शुरू हो जाती है। इस बीमारी में सभी व्यक्तियों में, सभी मरीजों में लक्षण नहीं दिखाई देते, फिर भी उनके पेट की सुरक्षा परत, इनर प्रोटेक्टिव लेयर टूट जाती है, जिस कारण से पेट में सूजन आना, पेट में छाले होना आदि समस्याएं होने लगती है। इस बीमारी होने के क्या कारण हैं? तो कोई बड़ा विशेष कारण नहीं है। यह इन्फेक्शन व्यक्ति में कंटामिनेटेड फूड तथा कंटामिनेटेड वाटर, मतलब संक्रमणित खाना खाने से तथा संक्रमणित पानी पीने के कारण हो जाता है। जैसे किसी व्यक्ति को पहले ही इन्फेक्शन हो रखा है और उसकी उल्टी, सलाइवा या स्टूल के संपर्क में कोई अन्य व्यक्ति आता है तो उनमें भी यह इन्फेक्शन होने का खतरा रहता है। यह बीमारी उन व्यक्तियों में भी होने की ज़्यादा संभावना होती है जो छोटी सी जगह पर बहुत ही ज़्यादा व्यक्ति रहते हैं, एक साथ भीड़ में रहते हों और वे साफ पानी नहीं पीते, साफ खाना नहीं खाते, तो उनमें भी इसका खतरा रहता है। यह इन्फेक्शन होने पर क्या-क्या लक्षण दिखाई देते हैं? वैसे सभी में लक्षण दिखाई नहीं देते, फिर भी जो लक्षण दिखाई देते हैं वह गैस्ट्राइटिस तथा peptic ulcer के समान ही होते हैं। जैसे कि मरीज के पेट में दर्द होना, जलन महसूस होना, पेट खाली होने पर यह पेट दर्द बहुत ही ज़्यादा होना, उल्टी जैसा लगना, पाचन क्रिया का कमज़ोर होना, बार-बार डकार आना, पेट फूला हुआ रहना, बिना किसी वजह से वजन का कम होना, इस तरह के कुछ सामान्य लक्षण इस बीमारी में दिखाई देते हैं। और अगर किसी व्यक्ति में इतना तेज़ पेट दर्द हो रहा है कि रात में वह नींद भी नहीं ले पा रहा है, साथ ही स्टूल के साथ में खून आ रहा हो या स्टूल ब्लैक रंग का हो, उल्टी के साथ खून आ रहा हो, उल्टी काले या कॉफ़ी रंग की आ रही हो, तो उस समय तुरंत ही डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए।
अब जब डॉक्टर को दिखाने के लिए मरीज जाते हैं तो उन्हें क्या इलाज दिया जाता है उसे भी हम यहाँ पे जान लेते हैं। यहाँ पर सबसे पहले एक बात हम जान लेते हैं कि किन डॉक्टर को इस बीमारी के लिए बताना चाहिए। तो उनमें गैस्ट्रोएंट्रोलॉजिस्ट डॉक्टर, जिन्हें हम पेट के डॉक्टर कहते हैं, उन्हें इस बीमारी के लिए बताया जाता है। और जब इन्हें दिखाते हैं तो सबसे पहले इस बीमारी के कंफर्मेशन के लिए कुछ जांचें करवाई जाती हैं, जैसे कि H pylori test तथा स्टूल टेस्ट। जब यह कंफर्म हो जाता है कि मरीज को H pylori infection हुआ है, उसी के बाद इलाज दिया जाता है। और कई बार लक्षणों के आधार पर भी मरीज को डॉक्टर द्वारा इलाज दिया जाता है। क्या इलाज दिया जाता है? तो इलाज में पेट में बनी हुई गैस को तथा इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए टेबलेट और आवश्यकता होने पर इंजेक्शन भी दिए जाते हैं। इस बीमारी के फर्स्ट लाइन ट्रीटमेंट के रूप में पीपीआई प्रोटॉन पंप इनहिबिटर दवाइयाँ, जो दवाइयाँ पेट में गैस को बनने से रोकती है, जैसे पेंटाप्राजोल, रेबेप्राजोल या लेंसाप्राजोल, कोई भी एक, या एंटीहिस्टामिनिक मेडिसिन जैसे एच टू ब्लॉकर जिसमें रेनिटिडिन, सिमेटिडिन, इनके साथ में एंटीबायोटिक दवाओं के रूप में amoxicillin, clarithromycin, tetracycline, metronidazole, tinidazole, इनमें से कोई एक या दो एंटीबायोटिक साथ में दी जाती है। और जब दो दी जाती है तो उसमें क्लेरिथ्रोमाइसिन के साथ में मेट्रोनिडाजोल, इस तरह का कॉम्पोजिशन किया जाता है। यहाँ पर यह दोनों ही दवाइयाँ पीपीआई तथा एंटीबायोटिक दिन में दो बार लेने की सलाह दी जाती है और शुरुआती स्थिति में इसे सात दिन तक मरीज को दिया जाता है, जिससे कि मरीज में अच्छा फायदा हो जाता है। और अगर फिर भी मरीज में ज़्यादा फायदा नहीं हुआ हो, बीमारी कंट्रोल नहीं हुई हो, तो उसे आगे इन्वेस्टिगेशन के लिए भेजा जाता है और रिपोर्ट आने के बाद ही उन्हें फर्दर इलाज दिया जाता है, जिसके बारे में हम यहाँ पर डिस्कस नहीं करेंगे। यहाँ पर एक और बात विशेष तौर से आप ध्यान रखें कि इस समय मरीज को दर्द निवारक दवाइयाँ जैसे एस्पिरिन, नेप्रोक्सिन, आइबुप्रोफेन, यह सभी दर्द को ठीक करने के लिए नहीं दी जानी चाहिए। यह स्टोमक की जो लाइनिंग है वहाँ पर ज़्यादा डैमेज कर सकती है और यह समस्या ज़्यादा बढ़ सकती है। तो इस तरह से आज हमने H pylori infection के बारे में पूरी जानकारी जानी है, जो पेट से जुड़ा हुआ एक इन्फेक्शन है। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में आपको इस बीमारी के बारे में पूरी जानकारी मिली होगी और वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको पसंद आए, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें जो किसी और के भी काम आ सके। और अभी तक आपने अपने YouTube channel learn about medicine को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो इस बटन को दबाकर या नीचे दिए गए ब्लैक बटन को दबाकर सब्सक्राइब करें और पास में दिए गए नोटिफिकेशन बटन को भी दबाएं, जिससे कि आने वाले सभी नोटिफिकेशन आप मिल सके और मेरे सभी वीडियो आप मुफ्त में देख सकें। आप थे अपने दोस्त मोहित दादिश के साथ, देख रहे थे अपना YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful about medicine users.